Good morning students, welcome to my channel Next Step Gurukul, a dedicated channel for you guys. Hope आप सब लॉकडाउन में अपना रूटीन बना के स्टडी कर रहे होंगे। बच्चों देखो, ये समय आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका अगर आप सही इस्तेमाल करोगे तो आपका बहुत अच्छा काम आएगा, ठीक है। तो इसका आप भरपूर इस्तेमाल कीजिए इस समय का। आप अपने रूटीन बना के पढ़िए उसमें आराम से, ठीक है। डेमो हम जैसे कि आपको पता है कि अभी तक मैंने इसके दो पार्ट करा चुके हैं। सोशल साइंस में मैं डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स वन पढ़ा रहा हूँ, जिसका पहला chapter what is democracy and why is democracy मैंने के पार्ट वन पार्ट टू बना, बना चुका हूँ, ठीक है। अगर आपने वो दोनों वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो मेरा आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट होगा कि आप पहले वो दोनों वीडियोज़ देखिए। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में उनका लिंक दे देता हूँ, आप उधर से देख लीजिए पहले पार्ट वन पार्ट टू और ये पार्ट थ्री, फिर आपको आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आएगा। उसमें मैंने पूरे डिटेल में ढंग से डिस्कस किया है कि व्हाट इज़ democracy के बारे में। उसमें हमें फीचर्स ऑफ Democracy है, हमने स्टोरीज़ वगैरह भी बताई है, मैंने एग्जाम्पल्स भी दिए हैं। तो आज हम चल रहे थे, हम वाई Democracy स्टार्ट कर दिया था हमने। वाई Democracy, भाई Democracy की ज़रूरत है। इसमें हमने देखा कि भाई डिस्कशन होता है मैडम के बीच में, इनके बच्चों के बीच में कि भाई Democracy के बारे में, Democracy की कि भाई क्यों Democracy ज़रूरी है। तो उसमें Democracy के बात चलती कि भाई हमें Democracy से फ़ायदा क्या हुआ, हमें लोकतंत्र तो मिल गया पर हमारी पोवर्टी दूर नहीं हुई है। पर पोवर्टी हमारी इसलिए नहीं है कि लोकतंत्र है। पोवर्टी अगर हम ऑटोक्रेटिक भी होते, अगर हम तानाशाह के अंडर भी रह रहे होते तभी भी हमारी पोवर्टी होती है, ऐसा नहीं। और हो सकता है उससे ज़्यादा होती, ठीक है ना, उससे और ज़्यादा होती है अगर पोवर्टी, क्योंकि रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट नहीं है। हाँ, डेमोक्रेटिक में, Democracy में क्या है, सबसे बड़ी बात है रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट। गवर्नमेंट अपने हर कर्म के लिए जवाबदेही है, ठीक है। अगर गवर्नमेंट अच्छा करेगी तो अगली बार फिर चुन के आएगी, अगर बुरा करेगी तो उसको सरकार बदल दी जाएगी, या तो सरकार अपना फैसला बदलेगी या सरकार को बदल दिया जाएगा, ठीक है ना। लोकतंत्र में ये लोगों के पास पावर रहती है, या तो सरकार अपना कोई गलत, अगर सरकार ने कोई गलत फैसला लिया है तो सरकार या तो उसे दबाव में बदल देगी, या सरकार अगली बार जब चुनाव होंगे तो पब्लिक याद रखती है और उसको सरकार को ही बदल डालेगी। तो इसमें क्या होता है, जो हमारे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव रहते हैं उन पर क्या आता है, प्रेशर रहता है, उनके पास एकदम बिल्कुल छूट नहीं रहती कि अब जो मर्जी करें, ठीक है ना। ये कि एक रिस्पॉन्सिबल, एक जवाबदेही सरकार का जवाबदेही तंत्र बनाता है, तंत्र को जवाबदेही बनाता है, मतलब हमारे सिस्टम को जवाबदेही बनाता है, ठीक है। तो ये हम पढ़ रहे थे, ये मैडम ने डिस्कशन के बारे में हमने पढ़ चुके थे। तो आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट Democracy, कि Democracy के, के खिलाफ क्या-क्या आर्गुमेंट देते हैं लोग। रैंडमली दो लोग देते हैं आपके जनरल लाइफ में, आपके रिश्तेदार हो सकते हैं, आपके अड़ोसी पड़ोसी, ठीक है ना। हर कोई जो लोकतंत्र से परेशान है वो क्या करता है, आर्ग्यूमेंट देता है। क्या क्या आर्ग्यूमेंट दिए जाते हैं Democracy के, Democracy नहीं चाहिए, देश में बड़ा गड़बड़ हो रहा है, डेम लोक नव लोकतंत्र चाहिए नहीं हमें। क्या क्या देते हैं लोग? सबसे पहला लोग देते हैं कि leaders keep changing, leaders keep changing in a democracy This lead to instability. बिल्कुल बात सही है कि लीडर्स आर चेंजिंग, क्योंकि हमारे क्या है, हमारे पास क्या है, हमारे पास लोकतंत्र हुआ है, हमारे पास पार्लियामेंट्री Democracy है भारत में। इसमें क्या है, जो 51% सीट ले आएगा, सपोज करो 100 सीट्स है, ठीक है ना, 100 सीट्स है किसी विधानसभा में या लोकसभा में, 100 में से जो 51 ले आएगा, इक्यावन, वो उसकी सरकार बन गई बस, ठीक है ना। ये 100 सीट है, 100 में से इक्यावन जिसकी आई उसकी सरकार। अब ये 51 आप डायरेक्ट भी लेके आओ, जोड़ के भी ले आओ, एक पार्टी 10 पार्टी बना के ले आओ, पर 51 चाहिए टोटल, ठीक है ना। आपका गठबंधन भी कर सकते हो, 51 ले सकते हो। तो इसका क्या होता है, इसमें क्या चेंज करते रहते हैं समय के साथ साथ ना, ये सरकारें बदलती रहती है। मैं आपको एक बढ़िया सा एग्जांपल देता हूँ, क्विकली आपके समझ में आ जाएगा। 2018 में, हाँ 2018 में मध्य प्रदेश राज्य है, आपको पता ही है, एमपी, भारत का दिल एमपी, एमपी में चुनाव हुए। तो एमपी में चुनाव हुए तो एमपी में क्या हुआ, मेजोरिटी किसी के पास नहीं आई। कांग्रेस के पास जो मेजोरिटी आई उसको पास चार सीटें कम थी मेजोरिटी से। सपोज करो मेजोरिटी अगर 200 थी तो 200 में से 250, अगर 200 रही होगी तो 200 में से कितना है उनके कि लगभग 200, मुझे पता नहीं है एमपी में कितनी सीट्स हैं उसकी विधानसभा की, पर मान लिया 200 रही होगी, 200 में से लगभग 99 लगा लो आप, 99 के आसपास आई होगी अगर एक या 98 आई थी, तो दो सीटें कम पड़ी थी, ये किसी और ने सपोर्ट करके दो सीटें में करवा दिया, उनका पूरा कर लिया, सरकार बन गई, अपने <clears throat> कमलनाथ जी सर मुख्यमंत्री बन गए। अब क्या हुआ देखो, अभी दो एक महीने पहले क्या हुआ, एक ये एक दो महीने पहले क्या हुआ, उनके 11 एमपी भाग गए और एमपी में सरकार गिर गई और नई सरकार किसकी बनी, बीजेपी की नई सरकार बन गई और शिवराज सिंह चौहान जी मुख्यमंत्री बन गए। एक साल के अंदर सरकार गिर के दूसरी सरकार बन गई, ठीक है ना। तो ये क्या होता है, इसमें क्या है, Democracy में ये होती है अनस्टेबिलिटी भी बहुत होती है कि स्टेबल नहीं होती है गवर्नमेंट है। तो एक आर्ग्यूमेंट लोग ये देते हैं, दूसरा आर्ग्यूमेंट लोग देते हैं democracy is all about political competition and power play and there is no scope for morality. ये भी थोड़ा सा बात सत्य है कि Democracy में सारा खेल पॉलिटिकल कंपटीशन है, ये है, पर सारा ही यही नहीं है। देखो ब्लैक एंड व्हाइट नहीं होती चीजें, ग्रे एरिया भी होता है कि भाई कोई चीज अच्छी भी होती है, कोई भी चीज बहुत ही अच्छी नहीं होती है, कोई भी चीज बहुत ही बुरी नहीं होती है, बीच का बात होता है, कुछ चीजें अच्छी भी होती है, कुछ चीज बुरी भी होती है। तो इसमें Democracy ऑल अबाउट पॉलिटिकल, ये सच बात है, पॉलिटिकल कंपटीशन होता है, एक दूसरे की टांग खींचते रहती है पॉलिटिकल पार्टी। पर यहाँ मोरालिटी का बिल्कुल जगह नहीं है, ऐसा नहीं है, मोरालिटी का थोड़ा बहुत जगह होती है, ठीक है ना। ऐसा होता है, देखो लोकतंत्र में जैसी जनता होती है वैसे प्रजा होती है। आप जैसे जनता रहेगी, अब जनता जागरूक रहेगी तो वो राजा से अच्छी डिमांड करेगी, ये नहीं कि मुझे दारू दीजिए, मुझे मुझे पैसा दीजिए तब मैं आपको वोट दूंगा। जब आप दारू और या पैसा या मसल पावर इस्तेमाल करके आप वोट लोगे तो आप कैसे उम्मीद कर सकते हो कि आपका नेता अच्छा होगा? आपका नेता भी वैसा ही होगा जैसा आप खुद हो।
तीसरा बोलते हैं so many people have to consulted in democracy that lead to delay. Yes yes there are so many people need to consult. बहुत सारे लोगों का हमें क्या पब्लिक ओपिनियन बनाना पड़ता है, बातचीत करनी पड़ती है, कोई भी चीज़ सरकार धड़ल्ले से एकदम से फैसला नहीं ले सकती। तो उस पर इससे फायदा भी होता है कि रैश डिसीजन लिया तो जल्दी में एकदम आप बोलते हैं जल्दी काम का, जल्दी का काम शैतान का, जल्दी में आपने बिना सोचे समझे डिसीजन ले लिया तो गलत भी हो सकता है। इसलिए क्या कंसल्ट बहुत सारे लोगों से बातचीत की जाती है तब जाके कोई फैसला लिया जाता है। Elected leader do not know the best interest of the people, it lead to the bad decision. नहीं नहीं नहीं, ये बात गलत है। ये लोग थोड़ा बहुत गलत सब बोल देते हैं कि हाँ ये ऐसा, पर ऐसा नहीं है। इलेक्टेड पीपल क्या करते हैं, जैसी जनता चाहती है वैसी कर देती है, ठीक है ना। सरकार क्या होती है, सरकार जनता के हिसाब से काम चलती है कि भाई जनता देखती है ये पसंद है तो जनता को ये, जो जनता को पसंद है ज़्यादातर वो चीज़ें करती है, क्योंकि भैया सरकार को अकाउंटेबल है, they are accountable for their work. वो दो साल बाद, तीन साल बाद, पाँच साल बाद उन्हें इलेक्शन में जाना ही जाना है, जब कभी होंगे, ठीक है ना। पाँच साल बाद जब इलेक्शन पूरा कंप्लीट हो गया उनका टेन्योर, तो पाँच साल बाद उनको जाना है, सरकार को कुछ दिखाना है कि हमने ये किया। एक और बोला जाता है कि democracy lead to corruption and it is based upon electoral competition. बिल्कुल सही है, करप्शन भी हो जाता है पर इलेक्टोरल कॉम्पिटिशन भी है। Ordinary people don't do not know what is good for them, they should not decide anything. ये बात सही है कि ऑर्डिनरी पीपल को नहीं पता होता, पर ये क्या, ये अवेयरनेस की कमी है। इसके लिए क्या हमारे लिटरेसी, अवेयरनेस, पॉलिटिकल लिटरेसी ये जरूरी है। इसके लिए हम, इसलिए तो हमें ये पढ़ाई जाती है पॉलिटिकल साइंस वगैरह, ताकि हमारा जो सिटीजन है, आप लोग ही कल सिटीजन बनोगे, you are the future voters, ठीक है ना। आप ही लोग कल के दिन भारत के वोटर हो, तो आप लोगों का जब ये नॉलेज मिलेगा कि Democracy ऐसा होना चाहिए, आप चेक एंड बैलेंस आप पूछते होगे, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके आप पूछोगे सरकार से सवाल, तो ये क्यों नहीं होगा, तब आपके अंदर क्यों नहीं आएगी अवेयरनेस, आप सरकार अच्छी चुनोगे, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि जनता इतनी बेवकूफ़ नहीं है, भारत की जनता बहुत मिच्योर है। We have a mature voter. अब पहले जमाने में किसी था, अब जो हमारे पास जो वोटर है, वोटर है वो बड़ा जागरूक वोटर है, सवाल पूछता है सरकारों से, सरकारों से जवाब मांगता है, काम पूछता है, ठीक है ना, सिर्फ नाम पे वोट नहीं देता। Are there are some other argument against the democracy which lead to the, ये तो बहुत सारे आर्ग्यूमेंट है। क्लियरली अब एक चीज बताते हैं, एक याद रखना कि मैंने बताया ना कि Democracy एक मैजिक सॉल्यूशन नहीं है कि आप Democracy आई आपकी पॉवर्टी भी दूर होगी, आपके, आपकी अवेयरनेस भी दूर होगी, सब कुछ लिटरेसी वगैरह सब कुछ, हेल्थ वगैरह सब सुधर गया, ऐसा नहीं है। Democracy कोई चमनप्राश नहीं है कि ऐसा खाया और सब कुछ हो जाए, ठीक है ना, कोई जड़ी बूटी नहीं है, संजीवनी नहीं है। Democracy क्या एक अच्छा मीडियम है हमारे पास, ठीक है ना। ये एकदम से आने से तुरंत पॉवर्टी दूर नहीं करेगा, पर ये जवाबदेह बनाता सरकार को, और सिस्टम से बेहतर है हमारे पास जो सिस्टम है हमारे पास। अगर आप चलो आप बोलो कि Democracy हटा देते कोई और सिस्टम, तो हमारे पास सिस्टम कौन सा है बताइए? सबसे बेस्ट सिस्टम अभी यही है Democracy, क्योंकि बाकी सिस्टम उससे खत-, उससे बेकार है, बहुत ही ज़्यादा बेकार और टेस्टेड है हमारे, ट्रायल एंड टेस्टेड है। ट्रायल करते करते अगर हम आज Democracy में पहुंचे, पहले हम ऑटो राजशाही से फिर वो पहुंचे यहाँ राजशाही, फिर ब्रिटिश एम्पायर के अंडर है, फिर आज हम Democracy में है। Democracy सबसे बेटर इस समय हमारे पास सिस्टम है, सबसे बेहतरीन सिस्टम है, ठीक है ना।
कि Democracy क्या करती है? Democracy हमें हमें दिस, ठीक है ना, इस Democracy हमें एनहांस करती है, एम्पावर करती है, हम अपने डिसीजन ले सकें, हम अपनी मर्जी की सरकार चुन सकें, हम अपने आप को एक तरह से हम अपने आप को रूल कर रहे हैं, ठीक है ना। हम एक कुछ लोगों को चुनते हैं और वो हम हमारे लिए लॉ बनाते हैं वगैरह, हमारे रिप्रेजेंट करते हैं वो, ठीक है, हमारे प्रतिनिधि हैं वो, ठीक है ना। वो इंपॉर्टेंट नहीं, वो हमारे, हमने उन्हें पावर दे रखी है, ठीक है ना, हमने उनको चुना इसलिए वो पावरफुल है, ठीक है ना, वो हमारे प्रतिनिधि, जनप्रतिनिधि हैं वो। और वो हमेशा सही डिसीजन लेंगे ये भी कोई गारंटी नहीं है। देखो गारंटी तो किसी चीज़ की नहीं है ना, पर इन्वॉल्व ये क्या करता है, पीपल कैन मेक मिस्टेक्स, लोगों से गलतियां होती है। Involving the people in the decision does does lead to delay in decision making. अब लोगों को आप डिसीजन में इस्तेमाल करोगे, लोगों को डिस्ट्रिक्ट, लोगों के से वो करोगे, आप बात, बात, बातचीत करोगे तो हो सकता है देर होगी, होगी नेचुरली देर, सब अपने अपने डिसीजन देने, देने में देंगे। It also lead to, it also true democracy that democracy lead to the frequent change in leadership. ये भी बात सही है कि ये Democracy में लीडरशिप चेंज होती रहती है, कभी कोई मुख्यमंत्री, कभी कोई मुख्य, कभी कोई प्रधानमंत्री है, कभी कोई प्रधानमंत्री, बदलते रहता है, ठीक है ना। वो कई बार अपने डिसीजन भी चेंज करते हैं, अभी ये योजना आई बहुत अच्छी चल रही है, दूसरी पार्टी आई उसे पसंद नहीं आई उसने बदल दी, ये भी होता है, बहुत होता है Democracy में, खासकर पार्लियामेंट्री Democracy में ना, जो हमारे पास है, इसमें ये चीज़ें बहुत होती है। पर ये, ये ही एक ये कारण नहीं है कि आप हमें Democracy छोड़ के अब और उसमें चले जाना चाहिए ऑटोक्रेसी में, नहीं, बिल्कुल नहीं, ठीक है ना। These arguments show that the democracy of all kind we have may not be ideal form of government. ये ideal form of government नहीं है, पर इस समय सबसे बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हमारे पास ये अवेलेबल है और कोई हमारे पास है ही नहीं, ठीक है ना। इससे बे-, और बाकी जो है हमारे वो बेकार है। अब <clears throat> आर्ग्यूमेंट फॉर द Democracy, ये अगेंस्ट वाले हमने पढ़ लिए, अब आर्ग्यूमेंट फॉर द Democracy पढ़ते हैं जरा क्या क्या है। अब आपको मैं एक एग्जांपल देके बताते हैं। देखिए चाइना में 1958 में और 1961 के बीच में, 1958 से लेकर 1961 के बीच में विश्व का सबसे जबरदस्त, सबसे खतरनाक वो पड़ा फैमाइन, ठीक है। फैमाइन मतलब अकाल पड़ा, बहुत ज्यादा लोग मरे, लगभग 3 करोड़ आबादी मरी उनकी, ठीक है ना। 1958 से लेकर 1961 में 3 crore people died in the famine during these days. अब ऐसा देखो, एग्जाम्पल ये है चाइना का कि भाई चाइना में फैमाइन पड़ा और 3 करोड़ लोग मरे। उसी समय भारत की भी हालत खराब थी। भारत की इतनी हालत खराब थी कि हम क्या करते थे, हम गेहूं को इंपोर्ट करते थे। कहां से? अमेरिका से।
अमेरिका से हम गेहूँ इंपोर्ट करते थे और तब हम क्या करते थे, सरकारी दुकानें जो राशन की दुकानें वहाँ आता था गेहूँ, ठीक है ना, हम खरीद के लोगों को गेहूँ खिलाते थे। उस समय हमारी प्रोडक्शन इतनी कम थी कि हम अपना पेट भी नहीं भर पाते थे वो 1960, 58 और 61 के टाइम पे। उसके बाद हमने ग्रीन रिवोल्यूशन स्टार्ट किया, हमने गेहूँ का प्रोडक्शन ज़्यादा बढ़ाया, धान का प्रोडक्शन बढ़ाया, तब हम सेल्फ सफिशिएंसी पे आए। पर उससे पहले हम क्या करते थे, हम शिप से, शिप के माध्यम से, समुद्र वो जहाज के माध्यम से क्या करते थे, अमेरिका से गेहूँ मंगाते थे और तब हम अपनी राशन की दुकानों के माध्यम से लोगों के घरों में गेहूँ पहुंचाते थे। तो during those India economic condition was not much better than China. वहां भारत में भी ये हालत खराब थी, भारत की भी इकोनॉमी इतनी जबरदस्त नहीं थी जितनी आज है, ठीक है। Yet India did not have the famine of this kind that China had. फिर भी देखिए भारत में इस तरीके का फैमाइन नहीं पड़ा जितना चाइना में पड़ा, ठीक है। तो इसका एक ही कारण माना जाता है, जो इकोनॉमिस्ट बताते हैं, एक ही कारण है कि भारत क्या एक लोकतंत्र है, हमारा we lives in a democratic country, और हमारे क्या है, सरकार जवाबदेही है, गवर्नमेंट इज अकाउंटेबल, पब्लिक हमारे हमारे पास वो है, फ्री प्रेस है, अपोजिशन पार्टीज है जो धरना प्रदर्शन कर सकती है, फ्री प्रेस है जो सरकार के खिलाफ लिख सकती है कि भाई सरकार करती क्यों नहीं काम, ठीक है, अकाउंटेबल है गवर्नमेंट, पांच साल बाद इलेक्शन होने, लोगों ने वोटिंग करनी है। तो ये सब हमारे इसके कारण क्या हुआ, हमारे देश में ऐसा नहीं हो पाया, ठीक है ना। तो हमारे that this was the result of, तो इकोनॉमिक्स बोलते हैं ये क्या कह रही है, result of government policy policies to to two countries, ठीक है ना। अलग सरकारों की हमारी क्या थी, अलग अलग पॉलिसी थी, चाइना के सरकार की अलग पॉलिसी थी और हमारी सरकार की अलग पॉलिसी थी। क्या थी, the existence of democracy in India made the Indian government respond to the food scarcity in a way that Chinese government did not. हमारी सरकार क्या थी, हमारी the existence of democracy in India, हमारे देश में लोकतंत्र था, तो उसके कारण क्या हुई, हमारी सरकार ज़्यादा अकाउंटेबल थी, ठीक है ना, उसने ज़्यादा तरीके से, ज़्यादा ज़्यादा बढ़िया तरीके से एक्शन लिया और उससे क्या हुआ, हमारा क्या फेमाइन को दूर हो, कम से कम किया गया, क्या कम कम से कम इफेक्ट पड़ा हम पे। They point out that no large scale famine has ever have ever taken place in the independent and democratic country. किसी भी किसी भी स्वतंत्र और लोक स्वतंत्र और लोकतंत्र जो लोकतांत्रिक देश में कभी इतना बड़ा फैमाइन पड़ा ही नहीं, कभी पड़ा पड़ा ही नहीं, फैमाइन पड़ ही नहीं सकता। क्यों? मैंने बताया ना आपको कि भैया जरा सी बात होगी सरकार के तो लोग, जनता भी सड़कों में आ जाएगी, अपोजिशन आ जाएगा, प्रेस है हमारे पास, मीडिया है, और आज के जमाने में इंडिया, आज के जमाने में सोशल मीडिया है, आप फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम, आप सब जगह आप सरकार की खिल्ली उड़ा सकते हो, ट्रेंड करा सकते हैं लोग सोशल मीडिया में। आज ट्विटर में आज जमाने में लोग ट्रेंड कराते हैं गवर्नमेंट के खिलाफ कि भाई आप ये करते क्यों हैं, ये गलत काम कर रहे हैं आप, ये गलत है आपकी पॉलिसी। तो दो ही चीज होगी, या तो सरकार पॉलिसी चेंज करेगी या सरकार बदल दी जाएगी, ठीक है ना। सरकारें बदल दी जाती है, सरकारें गिर जाती है अगर अगर सरकार जनता के जनता के हिसाब से नहीं चलेगी, ठीक है ना। सरकार को दे वो गवर्नमेंट का आज ही देखिए आप, लॉकडाउन हो रखा है, सब कुछ इकोनॉमिक कोरोना की वजह से इकोनॉमिक कोलैप्स, सरकार तीन तीन महीने का राशन दे रही है, राशन की दुकानों में फ्री राशन दे रही है, दाल दे रही है, जनधन खातों में पाँच सौ रुपए डाल रही है, क्यों डाल रही है? कि गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल है, कल के दिन उसे बताएगी क्या कि हमने करा क्या है, ठीक है ना। उन्होंने चुनाव भी तो लड़ना है, उन्होंने बताना है आपको लोगों को, जनता से वोट मांगने हैं कि भैया आपने, आपने किस तरीके से हैंडल किया। गवर्नमेंट की वो करी जाती है, गवर्नमेंट का रिजल्ट चेक किया जाता है, गवर्नमेंट को पैमाना वो करा जाता है उनको, ठीक है, नापा जाता है कि आपने कितना बेहतर काम किया, ठीक है ना। तो इसलिए गवर्नमेंट क्या रिस्पॉन्सिबल रहती है आज के जमाने में, ऐसा नहीं कर सकती। If China too had the multi party election and opposition party and the free press to criticise government, अगर चाइना में ये होता तो चाइना में भी नहीं होता, वहां भी सरकारें, सरकार का खिलाफ धरना प्रदर्शन, ठीक है, रैलियां निकाली जाती है, वो किया जाता है, प्रेस में लिखा जाता है, सरकार पर दबाव आता। जब सरकार का क्रिटिसिज्म होता है तो सरकार पर दबाव आता है और सरकार बेहतर काम करती है फिर। This example bring out one of the reason why democracy is considered the best form of government. ये एग्जाम्पल देखिए आपका काम आएगा, ये एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं कि क्यों Democracy को सबसे बेहतरीन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहा जाता है। इसलिए ही कहा जाता है क्योंकि इसमें फ्रीडम होती है हमारे पास क्रिटिसाइज करने की सरकार को, फ्री प्रेस होती है, अपोजिशन होता है, ठीक है, पब्लिक ओपिनियन होता है, सरकारें डरती है इस, इस चीज़ के, ठीक है ना, इससे डरती है सरकारें कि भाई लोग हमें क्रिटिसाइज करेंगे, हम कैसे मुंह दिखाएंगे जनता के सामने, ठीक है ना। A non democratic government not, अब नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो सकती है कि रिस्पॉन्सिबल हो सकती है जनता के प्रति, पर वो उतना अगर, अगर वो चाहे तो, ठीक है ना, इसमें कोई आप कंपलसरी नहीं है सरकार का। वहाँ Democracy में आपका सरकार कंपलसरी है, सरकार को करना ही पड़ेगा, सरकार कोई वो नहीं, वो हाथ पीछे नहीं कर सकती कि हम नहीं कर सकते। पर नॉन, नॉन डेमोक्रेटिक में सरकार मना भी कर, क्या करोगे आप, वोटिंग तो होती नहीं, क्या करोगे, किससे क्या सरकार को रोगे, फ्री प्रेस होती नहीं, वोटिंग होती नहीं, किसको दोगे आप, अपोजिशन होता ही नहीं वहाँ कुछ। और डेमोक्रेटिक, अब देखिए, अब एक और ये इंपॉर्टेंट लिख लेते हैं, A democratic government is a better government because it is more accountable to the accountable form of government. Democratic government better government क्यों है? क्योंकि ये more accountable form of government है, ये more accountable form of government है, ठीक है ना, ये more accountable form of government है। ओके, अब आता है कि, कि भाई Democracy में क्या होता है, डिसीजन मेकिंग में टाइम लगता है, बहुत टाइम लगता है। हम क्या करते हैं, बहुत सारे करते हैं, बहुत सारे लोगों से करते हैं, number of people put their head together. इससे देखो, इससे फायदा होता है हमें, टाइम लगता है भले, पर हमारा क्या लॉन्ग टर्म में फायदा होता है। यार आपने एकदम से डिसीजन ले लिया, गलत हो गया तो एकदम से आप, जब तक आप क्या करते हो, आपको हर तरह को सोचना है। देखो हम भारत सरकार जो भी हमारे देश में, हमारा देश इतना कल्चरली डाइवर्स है, रिलीजियसली डाइवर, डाइवर्स है, लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी है, कास्ट, कास्ट डाइवर्सिटी है, इतने सारे लोग हैं, रीजनल है, पानी कहीं कहीं प्लेन्स है, कहीं पहाड़ है, कहीं कहीं रेगिस्तान है, तो सरकार को डिसीजन लेते हैं सोचना पड़ता है। कहीं पिछड़ा एरिया, जंगली ट्राइबल एरिया, जंगल की तरफ रह रहे हैं जो, उनके लिए भी सोचना पड़ता है। हर तरह के लोग हैं, एक जगह सब जगह आपने दिल्ली को देख के ही डिसीजन ले सकते, इसलिए गवर्नमेंट को डिसीजन लेते हैं क्या हर लोगों के हर तबके के बारे में सोचना पड़ता है, ठीक है ना। तो क्या होगा, when a number of people put their head together they are able to point out possible mistake in any decision. जब बहुत सारे लोग एक चीज में फैसला लेने का एक बार में दिमाग लगाते हैं तो वो क्या करते हैं, बहुत सारे वो मिस्टेक निकाल सकते हैं कि अच्छा ये गलती हो सकती है, ये हो सकती है, क्योंकि हर आदमी अपने अपने एंगल से सोचता है। फिर This take time, but there is a big advantage in taking the taking time over the important decision. This reduce the chances of rash and irresponsible decision. तो इससे क्या होता है, एकदम से हम जो गलत डिसीजन लेते हैं उसके हमारा चांसेस कम हो जाता है। Thus the democracy improve the quality of decision making. लोकतंत्र क्या करता है, quality of decision making improve करता है कि आप अच्छा डिसीजन लेते हो, आप लेट लेते हो भले, पर आप अच्छा डिसीजन लेते हो, ठीक है ना। फिर आता है हमारा कि तीसरा आर्ग्यूमेंट आता है हमारा कि जो Democracy के फेवर में है वो है democracy provides a method to deal with differences and conflicts. Democracy क्या करती है, हमें एक मेथड प्रोवाइड करती है जहां हम अपने डिफरेंसेस, हमारे क्या, हमारे जो भेदभाव होते हैं, जो हमारे मतभेद होते हैं, ठीक है ना, भेदभाव नहीं मतभेद होते हैं हमारे आपस में, कैसे हमारे कम्युनिटी में होते हैं कि भाई मैं हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, हमारे कम्युनिटी में डिफरेंस होते हैं, हमारे रिलीजन डिफरेंस, वो कल्चरल डिफरेंस होते हैं कि हम, हम, हम यहाँ के पहाड़ी के हैं, पहाड़ के रहने वाले, हम प्लेन्स के रहने वाले, हम पंजाबी, हम ये वो, ठीक है, हमारे क्या है, ये हमारे कल्चरल डिफरेंस हो गए। फिर हमारे कल्चरल डिफरेंस में ये भी आता है, हमारा साउथ इंडिया नॉर्थ इंडिया के कल्चर अलग है। फिर लैंग्वेज डिफरेंस, हिंदी बोलने वाला, पंजाबी बोलने वाला, उर्दू बोलने वाला, ठीक है ना, मराठी, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, ये सब अलग अलग भाषा बोलने वाले। फिर क्षेत्रवाद भी है, मैं यहाँ का, मैं यहाँ का, यहाँ का, तो ये, ये डिफरेंसेस है हमारे। तो इनको क्या करता है Democracy प्रोवाइड्स, क्या करती है हमें, a method to deal with the differences and conflict. हमारे पास मेथड प्रोवाइड करती है Democracy कि कैस, किस तरीके से हम अपने कॉन्फ्लिक्ट को दूर, दूर कर सकें, ठीक है ना। In a society, society, in any society are bound to have differences and opinion and and interest. हर एक समाज में, कैसा भी समाज हो, हमारा तो इतना कल्चर, हमारा तो होना ही डिफरेंस है। अगर किसी का कल्चर ही अगर सेम भी हो तो वहाँ हर समाज में ये होना ही होना है, डिफरेंसेस तो होंगे ही होंगे, ठीक है ना। There are differences are particularly sharp in a country like ours which has an amazing social diversity. हमारे देश में तो इतनी डाइवर्सिटी है, सोशल, कल्चरल, रिलीजियस, है ना, इतनी सारी डाइवर्सिटी है, कास्ट सिस्टम है हमारे पास, है ना, ट्राइबल्स हैं, नॉन ट्राइबल्स हैं, ये सब डिफरेंसेस हैं। तो हमारे यहाँ डिफरेंस होने होने, आपके व्यू और दूसरे के व्यू में अलग अलग है, हमारे सबके, हमारे सबका नजरिया अलग अलग होना है चीज़ों को, दुनिया को देखने का। शहर का आदमी दुनिया को अलग नज़र से देखता है, गांव का आदमी दुनिया को नजर नजर नज़र से देखता है, ठीक है ना। फिर हर धर्म का आदमी अलग अलग तरीके से देखता है, हर आदमी अलग अलग है हमारे पास। तो हमारे यहाँ मेजोरिटी भी है, माइनॉरिटीज भी है, इतने सारे लोग हैं, ठीक है ना। People belong different region, speak different language, practice different religion, have different caste. तो हम इतने सारा हमारा डाइवर्सिटी है, तो डिफरेंस तो होने ही होने यार, मतभेद तो होने ही होने, ठीक है ना। बातों में कभी क्लैश भी हो जाए, कभी मतभेद भी हो जाए। They look at world very differently and different, ठीक है ना। The The preferences of the one group, एक दूसरे के प्रेफरेंस में हमारा पंगा हो जाता ही है, ठीक है ना। कई बार आपने देखा होगा, सुना भी और टीम है कि गाय के चक्कर में कि हिंदू गाय को पवित्र मानते हैं तो कोई और उसे खा मार दे, काट दे या खा जाए, तो क्या हमारे बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो हमारे डिफरेंसेस हैं, हैं हमारे डिफरेंसेस, तो हर रिलीजन में, हर जगह, हर देश में होते होते हैं, और किसी चीज़ में हमारा कोई किसी चीज़ में डिफरेंसेस आ जाते हैं आपस में रिलीजन में, तो ये चीज़ें होनी होनी है। पर क्या है, हमारे पास सिस्टम है Democracy में। अगर हम नॉन Democracy में रहते तो हमारे क्या था, मेजोरिटी को, मेजोरिटी माइनॉरिटी को सब, सब रूल कर देती, उनको दबा देती। पर जब हम रहते हैं तो यहाँ माइनॉरिटी के भी राइट्स हैं, मेजोरिटी के भी राइट्स हैं, सब एक दूसरे को, एक दूसरे के हमारे क्या करते हैं, वो करते हैं, एक दूसरे के सम्मान करने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। The conflict be solve by, तो हमारा क्या, but that would lead to the resentment. अगर हम, अगर हम लड़ाई झगड़ा करके ही सब कुछ सुझाएँगे तो उससे क्या होता है, रिसेंटमेंट होता है। अगर जो जीतेगा भी वो कभी खुश नहीं रह सकता, क्योंकि दूसरा वाला हमेशा घृणा पे रहेगा कि इसने मुझे हराया है भाई। लड़ाई से कोई, लड़ाई या युद्ध से कोई चीज़ सॉल्यूशन नहीं हो सकता, ठीक है ना, बातचीत करके ही हो सकता है। Different group are not able to live together for long in such a way. Democracy provide the only लोग only only peaceful solution to this problem. सिर्फ लोकतंत्र प्रोवाइड कर सकता है एक पीसफुल सॉल्यूशन इन Democracy. क्यों, कैसे कि in democracy one no one is permanent winner और no one is permanent loser. Different group can live one one another peacefully in a diverse country like India. ठीक, कैसे? देखो यहाँ तो कोई भी ना परमानेंट विनर है ना परमानेंट लूजर है। कैसे भाई, कभी सपोज करो अगर मुस्लिम, मुस्लिम लोग अगर कांग्रेस सपोर्ट करते हैं कभी कांग्रेस की सरकार आ जाती है। अगर सपोज करो हिंदू लोग, ऐसा होता नहीं है कि सारे हिंदू कर रहे हैं सपोर्ट, पर हिंदू लोग अगर सपोज करो किसी को बीजेपी को सपोर्ट करे तो कभी बीजेपी की सरकार, यहाँ तो चेंज से होती रहती है भाई। कभी दस साल कांग्रेस ने राज किया, पाँच दस पाँच साल अभी बीजेपी के छः साल हो गए, छः साल बीजेपी ने राज कर लिया, तो ये चलता रहता है, ठीक है ना। कभी कोई सरकार में, कभी कोई सरकार में, कभी कोई सरकार में, कभी कोई सरकार, तो कोई ना कोई परमानेंट विनर है ना कोई परमानेंट लूजर है, ठीक है ना। In these argument were about the effect of democracy on the quality of go-, government and social life. But the strongest argument for the democracy is not about the democracy does to the government. सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट आर्ग्यूमेंट क्या है भाई, Democracy, ठीक है ना। सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट आर्ग्यूमेंट क्या है, ठीक है ना, कि ये क्या है, democracy enhance the dignity of citizen. कि Democracy क्या करती है, एक सिटीजन के रूप में आपकी डिग्निटी, आपके सम्मान को बढ़ाती है। कैसे? क्यों आप सरकार से आपको प्रोटेक्शन होता है, आपको पता होना चाहिए कि आपके पास फंडामेंटल राइट्स है, कि वो फंडामेंटल राइट्स कोई सरकार आपसे छीन नहीं सकती। कभी सिर्फ नेशनल इमरजेंसी को छोड़ दिया जाए, बाकी कभी आपसे कोई फंडामेंटल राइट्स छीने नहीं जा सकते। Right to speech, right to expression, right religion, religion right होते हैं, राइट टू इक्वालिटी, ठीक है ना।
कल्चरल एजुकेशनल राइट, इतने सारे राइट्स रहते हैं हमें, फंडामेंटल राइट 14 से लेकर हमारे रहते हैं हमारे, अ, थर्टी, थर्टी, थर्टी टू तक, तो इतने सारे राइट्स हैं हमारे पास, ठीक है ना। ये कल्चरल एजुकेशनल राइट हमारे पास, रिलीजन के वालों के अलग है, ठीक है ना। तो ये सब राइट्स हमारे पास, इसलिए हम क्या स्टेट से प्रोटेक्शन रहता है हमारा, ये स्टेट्स हमारे ये राइट छीन नहीं सकता हमारा, ठीक है, हमारी डिग्निटी को बना के रखता है, ठीक है ना। Political equality, recognising political equality. Finally democracy is better than other, uh, finally the democracy is better than other form of government because it allows to correct its own mistake. ये हमारी गलती को सुधार करने का मौका भी देता है, हमसे गलती होगी तो हम सुधार करने का मौका देता है हमें Democracy, ठीक है ना। और एज कैसे there is no guarantee that mistake can not be happen in, ये ऐसा हो नहीं सकता कि Democracy में गलती ना हो, गलती होती रहती है। पर सरकार ने कोई, सपोज करो सरकार ने कोई, कोई आदेश जारी किया, अब लोगों से उसे, लोगों उस आदेश में बड़े परेशानी हो रही, हो रही, हो रही, बहुत परेशान हो रहे सब लोग, बहुत परेशान हो गए। तो क्या होगा, या तो सरकार को पता लगेगा, मीडिया में आएगा ना, अपोजिशन विरोध करेगा, बहुत लोग विरोध करेंगे, जनता विरोध करेगी, अखबारों में आएगा, मीडिया में आएगा, सोशल मीडिया में आएगा, सरकार को पता लगेगा कि पब्लिक परेशान है, तो सरकार क्या करेगी, या तो उस डिसीजन को चेंज कर देगी, और सरकार अगर नहीं करती, सरकार बोलती नहीं मैं तो नहीं करूंगी, तो अगली बार जब चुनाव होगा तो पब्लिक सरकार को ही बदल देगी, ठीक है ना, पार्टी ही चेंज कर देगी, गवर्नमेंट के एक नई पार्टी को ले आएगी पब्लिक, ठीक है ना। Ruler have to change their decision, और या तो रूलर ही चेंज कर दिया जाएगा। ये नॉन Democracy में हो नहीं सकता, आप राजा के डिसीजन खुश नहीं हो सपोज करो, तो आप राजा को थोड़ी बदल सकते हो, राजा तो बना हुआ है, राजा का बेटा राजा, आपने थोड़ी चुना राजा को, राजा का बेटा राजा, राजा का बेटा राजा बनता रहता है। तो ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट डिसीजन है, ठीक है ना। तो ये Democracy की बात हमें यहाँ तक समझ में आ गई। तो बच्चों यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है इसमें। दूसरा ये बताना चाह रहा हूँ कि मैंने आपको बताया कि Democracy में क्या रिप्रेजेंटेटिव Democracy है हमारी। एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ रिप्रेजेंटेटिव Democracy क्या होता है, देखो, ठीक है ना, हम कॉन्स्टिट्यूंसी बनाई रहती है कि सपोज करो मैं अपने, अपने राज्य की बात करूँ, मैं रहता हूँ उत्तराखंड में, तो मैं उत्तराखंड की बात करता हूँ। उत्तराखंड का मैप कुछ इस तरीके से है, ठीक है, इस तरीके से है, इस तरीके से। तो उत्तराखंड को क्या कर रखा है, सपोज करो मैं लोकसभा की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, लोकसभा पार्लियामेंट की बात कर रहा हूँ। तो उत्तराखंड के, उत्तराखंड को उन्होंने पांच भागों में बांट रखा है, सपोज करो ना, तो ऐसा बोलो एक, ये हो गया दो, ठीक है ना, एक दो तीन चार, ठीक है ना, पाँच, एक दो तीन चार, ठीक है ना, टोटल पाँच, पांच भागों में बांट रहा हूँ जो है, हाँ टोटल पाँच, पाँच उसमें बांट रखा, पांच लोकसभा क्षेत्र में, ठीक है ना, पांच लोकसभा क्षेत्र है हमारे उत्तराखंड में, पांच लोकसभा क्षेत्र हैं।
ठीक है, पाँच लोकसभा क्षेत्र बना रखे हैं उत्तराखंड में। और पाँच को क्या करा उन्होंने, हमारे पास हम क्या करते हैं, हम लोग वोट करते हैं तो हम क्या चुनते हैं, एमपी चुनते हैं। जब ये बात आती है तो हम क्या चुनते हैं, एमपी, ठीक है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। तो पाँच एमपी चुनते हैं हम, ठीक है ना। और वो क्या करते हैं, वो हमारे हमारा रिप्रेजेंट करते हैं। तो हम क्या है, हमें एक तरह से क्या है, भारत क्या एक रिप्रेजेंटेटिव Democracy, ऐसा हम विधानसभा में भी करते हैं। सत्तर विधानसभा सीट है हमारे पास, तो सत्तर विधायक चुने जाते हैं पूरे भारत, पूरे उत्तराखंड से सत्तर विधायक चुने जाते हैं। और उत्तराखंड में हम क्या करते हैं, हम चुनते हैं अपने, वो हमारा, हमारे लिए विधानसभा में, वो राज्य में विधानसभा जाके वो करते हैं, हमारे लिए कानून बनाते हैं, कानून कंप्लीमेंट करवाते हैं, ठीक है। तो ये हम क्या करते हैं, हम लोग अपने आप नहीं जा सकते, हम क्या रिप्रेजेंटेटिव, हमारे प्रतिनिधि हैं वो, हमको रिप्रेजेंट करते हैं, कुछ पॉपुलेशन को रिजर्व करते हैं। जैसे कि मैं ऋषिकेश विधानसभा क्षेत्र में, तो हमारे ऋषिकेश को रिप्रेजेंट करने वाले एक विधायक जी हैं, ठीक है ना। और जब मैं, मैं सांसद मैं हरिद्वार हरिद्वार लोकसभा क्षेत्र में आता हूँ तो उसके रिप्रेजेंट करने वाले हमारे एक सांसद हैं, ठीक है ना। तो ये ऐसा चलता रहता है, ठीक है ना, समझे। तो बच्चों आज के लिए फिर ये कंप्लीट हो गया हमारा ये, ये ठीक है, ये पूरा चैप्टर हमारा हो गया, निपट गया। इसमें हमने what is democracy और वाई Democracy के बारे में डिस्कस करा। तो thank you for watching, I hope आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा, ठीक है। मैंने चैप्टर की मेन थीम और ऑब्जेक्टिव, मैं रोड लर्निंग पे ज़्यादा, मैं रोड लर्निंग में फोकस करता ही नहीं। मेरा मेन मकसद है कि आपको समझाना, आपको समझ सको, ठीक है ना, चीज़ों को। और क्योंकि भैया अगर आपको ये समझ में आएगा तभी आप एक गुड सिटीजन, गुड वोटर बनेंगे, ठीक है ना। आप मुझे comment box में वो कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो कि भाई आपको नाइन्थ क्लास के और किस सब्जेक्ट में वीडियो चाहिए, ठीक है। Thank you for watching, thank you.